दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ऐसे तीन प्रकार के काम जो अगर आप अपने ज़िंदगी में पूरे दिल से करते हो तो मैं गारंटी के साथ आपको बोल सकता हूँ कि यह तीन काम करने के बाद आपको जो औरत पसंद है या जो लड़की पसंद है वह आपसे चुटकियों में पड़ जाएगी और आपके साथ कुछ भी करने को तैयार हो जाएगी। तो दोस्तों, अगर आपको जानना है कि कौन से है वो तीन प्रकार के काम जो तीन काम करने के बाद कोई भी औरत आप चुटकियों में पटा लोगे, तो आज का वीडियो पूरा ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर एक, दोस्तों सबसे पहला जो काम है वो ये है कि आपसे जितना हो सके उतना उसकी तारीफ़ करो। दोस्तों, ये आप सबको भी सबको पता ही होगा कि औरत की तारीफ़ करेंगे तो हमसे इम्प्रेस हो जाएगी, लेकिन बहुत बार हम जोश जोश में ये छोटी सी बात भी भूल जाते हैं। और जब हमारी मनपसंद की औरत हमारे सामने आती है, हमसे बात करने लगती है, तो हमारे मुंह से दुनिया भर की हर बातें निकलती है, लेकिन औरत की तारीफ़ नहीं निकलती है। फिर कोई तीसरा आकर औरत की भरपूर तारीफ़ करके उसे पटा ले जाता है। इसीलिए आपसे जितना हो सके उतनी तारीफ़ें करो। आज जितने अच्छे से उसकी तारीफ़ कर सकते हो उतने अच्छे से तारीफ़ करो। लेकिन दोस्तों, किसी औरत की तारीफ़ करते समय इस बात को ध्यान में रखो कि आप उनकी झूठी तारीफ़ कभी मत करो। दोस्तों, औरत की तारीफ़ करते समय खास करके उनके तीन चीज़ों की तारीफ़ करो, उनके सुंदरता की, दूसरा उनके स्वभाव की और तीसरा उनके बनाए खाने की। नंबर दो, दोस्तों दूसरा जो काम है वो ये है कि जितना हो सके उतना उस औरत का आप विश्वास जीत लो। आपसे जितना हो सके उस औरत का विश्वास आप जीत लो। उसको ऐसा दिखाओ कि आप मेरे ऊपर आंखें बंद करके विश्वास कर सकती हो। और जब उस औरत को लगेगा कि आप विश्वास करने के लायक हो और जब आप उसका विश्वास जीत लोगे, तो मैं गारंटी के साथ एक बात बता सकता हूँ कि उस औरत को पटाना आपके बाएं हाथ का खेल हो जाएगा। नंबर तीन, औरत के सामने कभी खुद को उसका गुलाम मत दिखाओ। दोस्तों, इसका मतलब क्या है कि कई बार पुरुषों को ये पुरुषों में ये आदत होती है कि वह औरत के सामने खुद को उसका गुलाम दिखाते हैं। बात बात में ये बताते हैं कि मैं आपके लिए कुछ भी कर सकता हूँ, आपके बगैर मैं जी नहीं पाऊँगा। आपके ऐसा जताने पर औरत आपको बेकार समझेगी और कभी भी आपसे नहीं पटेगी।